हमारे चैनल से जुरने के लिए यूट्यूब पर लिम्ब्रा अजेंसी सब्सक्राइब करें तो फिर जब तो इस रोजे से तो फिर जलसे मिलाद नभी से मना क्यों जुलू से मिलाद से मना क्यों जंडा लेराने से मना क्यों कर रहे हो इसलिए के रोजा भी तो रखा गया नभी की मिलाद के जश्टन पर और जलसा भी सजाया जा रहा है सबाना भान भूण वज़ा तो एक है सबब को एक है वहां रोधा लगा लगा सबब क्या है मुस्तफा की मिलाद है यहां जल्जा सजाया गया सबब क्या है मुस्तफा की मिलाद नारे लगाए जा रहे है मुस्तफा की मिलाद रह रहे हैं अलार कॉन्फिरेंस शांदर शांदर तरहतर सजाया गया सबब क्या है मुस्तफा की मिलाद अब बाबु बकर से पूछोगे कि पीर के दिन रोजा क्यों रखते हैं तो अमर भी सबब बताएंगे मुस्तफा की मिलाद उस्मान से कुछोगे कि पीर के दिन रोजा क्यों रखते हो तो उस्मान भी बताएंगे मुस्तफा की मिलाद अब एक है करीके अलग अलग है बस फर्ख इतना है के सहाबा मुस्तफा की मिलाद का जशन रोजार रख कर मनाते थे और हम सहाबा के गलाम, अहले बैत के दीवान, आले रसुल के मस्तारा है मुस्तफा की मिलड कभी जלूस निकाल कर बनाते हैं कभी जंदा लग लगा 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 है कोई अभी फ़र्ख़ लगए कोई फ़र्ख़ हो प्यारे साहावा और हमारे सबब में कोई फ़र्ख़ यह किया है नभी की मिलाद का ज़जा है आज कुछ लोग कहते हैं न ये कहीं से नहीं आया ना बरैली के इमाम ने इस पर फ़वा दिया ना किछोचा के मखदूम ने इस पर फ़वा दिया ना अजमेर के खाजा ने इस पर कुछ फ़वा दिया बलकि ये हकीकत में कुरान का फ़वा है रह्मान का फ़वा है कुरान खरो खुरान जश्ट इड मिलादा नभी जश्ट एक लफ एत दूसरा लफ मिलाद दीसरा लफ नभी नभी चौथा लफ जब इन चार हनु अलबादा है तो हो गया ना जशने एड विया अब लूद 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 अगर मैं बुखारी पेश करूँ तो हो सकता है कोई अहले अधिस खड़ा हो जाए और कहें कि ये अधिस मौजू है जईवी गरीब है शास है मुदलस है मौनलस है तो अब सुनो प्यारे अगर कुरान की आयत पेश करोगे तो अहले अधिस तो अहले खबीज बिनकार ना कर रगा जाए जाए तो इन्सान मुसल्मान इसलाम से खारिज हो जाता है अबते को प्यारे आरे जश चैसी ए फिलाद नविये चार लग्यों का समूथ पुरान की से आओ सूर यूनुनुनू की आयत करीम है 11 वा पारा नोट करो ला इसकास कर्मा काहे आप अदने उम्मत के दर्मियान इस बात लुट रख देए कि ये सब अल्ला के फजल और अल्ला की रहमत है तो चाहिए कि हमारे बंदें बढलो वाला है, फज़ और रहमत मिलने पर जिशन मनाया क्र ज़र गरिय दे drastically का हौँ रह sommes कि यहां फजल और रहमत मुराद मुस्तफ़ की दागा है। फज़ पर वाला ह॥ा मुस्तफ़ का रहा है। तो देखा आपने जलसे का नाम रखकर रहमत आलम दुनिया बता दिया कि जाँ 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 पुरान में रहमत का लफजा है और रहमत मिलने पर चशशा हो आया है उस रहमत से मुराद मुस्तफा की जाँ था है भान लाद मुस्तफा की जाँ था है पुरान के सुनत अदा कर रहा है तो आपने देखा कि जशनत जबूत पुरान अब आई ये ईद का सबूत कुछ लोगों कहते हैं कि इसलाम में तुस्रिफ तीन रीद का तस्वत ये चौथी ईद कहा जाजा तो सुनो प्थारे उनको भी जवाब देना कि सुरत माइदा च्छटा पारा की आयत करीमा लाइशाद फर्माता है रबना अन्जिल अलेइना माइदतं मिनस्सामाई तकुनू लाना रीदल अव्वालिना वा आखिरिना वा आयतं मिन मिन वर्जुकना वा अन्ता खेर रासिकिन हजरत इसाइब ना वर्यम के गौल को पुरान ने निकल लियु किया कि हज़त इसाइब ना वर्यम ने अपने कौम के दर्म्यान खड़े होकर रब की बारगाह में दूा करते बारित आला रब्बना अन्जिल आ लेना आस्मान पर ता इसकतर खान नाजिकर खरम और जिस दिन पो तसुन कां ना जिल हो वो दिन हमारे लिए इएद का दिन और रहा हं और कि वह से अहरे आएवल के लिए वitter का दिन भbal Off लेना हो Хाल्ग हो तो अब देखो हज़रती इसाइबने मरियम के कौल और अकीदे के मताबिक जिस दिन खाने पीने की चीज़ें तस्तर खान नाजिल हो वो दिन इड का दिन बन जाए तो प्यारे यही पर अपने पर हाथ रख कर जड़ा गौर करो और इंसाफ करो कि जिन खाने पिने की चीज़ नाजिल हो वो दिन इड का दिन बन जाए और जिस दिन किलाने पिलाने वाला ला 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 भूरायत शाहिद के रब को हुझूरों की मिलाद इतनी पसंथ है इतनी पसंथ है जावजा पौरान में रवने जहाँ नमज का उक्म दिया जहा सकाथ का उक्म दिया जहाँ खाने काभा की तवाद नहुक्त का वाँ पुरान पाक में अपने नबी की मिलाद का तसकिरा और कहा तहती कि तुम्हारी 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 तुम्हारे पास अल्ला की जाने से एक नूर आया जिस नूर का नाम नुस्ताश्चा है फर्माया लकद मन अल्ला हुआ अल्ला ने इसान कर दिया मुसल्मानों पर अपना नबी भी पहेच का मिलाद का तसकिरा हुआ है अब देखो नब जारे कि कुरान में 20 यों आयते हैं कि जहां अल्ला ने नबी की मिलाद का तसकिरा फर्माया और एक आयत तो ऐसी भी है कि नबी के जनम भूमी का भी तसकिरा फर्माया नबी जिस जगा पाइदा हो हुआ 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 हु कि हुजूर के हर उस वालिद की किसम है कि जिसके पुष्टों मुस्तफा का नूर जगा जगा कसम है आदम की कसम है शीष की कसम है इबाहिय की कसम है इसमाईल की कसम है अब्धुल्मतलिक की कसम है अब्धुल्मतलिक की कसम है कि जिसकी पुष्ट में नूर जगमगा जगमगा जब आमना के खर आया तो सारी काइनान को जगमगा दिजा तो देखाना प्यारे कि जश्टे ईद मिला तो नबी का खुरूफ और सुरूर तो तुम कहां जा रहे हो कोई बखारी उठा रहा है कोई बखारी उठा रहा है कोई बखारी उठा रहा है कोई बखारी उठाता है कोई बखारी उठाता है कोई मिल्चा उठाता है कोई मिल्चा उठाता है कोई मिल्चाता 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 है हर चीज़ का वाज़ बयानम ने कुरान में कर दिया है जो भी तुमें समझना है और कुरान कौन समझाएगा पता है जो कुरान का साथी हो कुरान का साथी कुरान का साथी कौन है क्या कुरान का मुफस्र कुरान का साथी हो सकता है सेयर मिराज अश्रफ एक आलिम का नाम है क्या कुरान का साथी कोई मुखित हो सकता है क्या कुरान का साथी कोई शारे हो क्या कुरान का साथी कोई मुखित हो सकता है क्या कुरान का साथी कोई मुखित हो सकता है नहीं नहीं बौरान का साथी तो वही की था है जिसको न evolves मुणा बनाया है और नभी ने इसको साथी बनाया है तो सुन लो हदीश तिर मजी जैड रिमजिज नहन सरो छि response कि के नभी ने अज़त उन्सरों के साल आखरी खुटबह है आवारी चुम्ला है आवारी खिताब है और फरमाते हैं ओ मेरे सहाबा इन्मी तरक तो तो फीकुमुस्थकले लेड में तुहारे दर्मियान दोबारी भरकल चीज़े चोड़े जा रहा हो अगर तुम उन दोनों चीज़ों को मस्मूती से ठामे रहे तो कभी दुमाना होगे तो फाबारी अर्स किया या रसुल्ला वो दो बार कर चीज़े क्या है तो नबी फरमाते हैं कि पहली चीज़ खुदा किताब है और दूसरी चीज़ मेरे घरवान अहले बैट पुरान का साथी कौन है? और अहले बैट कौन है? सेद मिराज अशराफ अहले बैट मेंसे जलाल अशराफ अहले बैट मेंसे मखनुम अशराफ अहले बैट मेंसे खाजागरी बनवास अहले बैट मेंसे हुसे आज़ाज़ आहले बैत में से इमाम अस्दाइन करीमें लेकिरें शहीदें आहले बैत में से सजिदे करीनाद आहले बैत में से मुला अली मुश्किल कुछाओ आहले बैत में से चाफरो बाकिर आहले बैत में से अली अली अमुसा कासिर आहले बैत में से हसानी असकरी एले बैद में से यहां तक के इमामे पैद अले इससलाओ जो हसनी सेच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् हसन भी जसको कुरान समझाया वो जमाने का सरदार बन लगा वह सियाजम भी जिसको कुरान समझाया वो पीर बन लगा लगा गईना भी अपने महले का बादा और मख़वाश शरख ने जिस तो ओरार सोपँ वो आला हजरत शरफ ही बन बन वो जलाल शरफ भन बन इसलिए प्यारे तो पुरण समझना है एले बैस से समझो, आले app上 से समझो अौलदे नबी से समझो, अौलदे ईली समझो क्यों इसले कि न नबी ने www. Questions कि इसको भनाये υτो समझाएं गलाए तो अलमा भी ऐले बैठि के थामन को पक्ड़ेंगे तभी गुराइन समझेंगे उसमझाएं जिसके इमाम आओंजम एबोह अपना बारे में फर्माते हैं इतने बड़े इमाम आओंजम क्या कि अगर ये दो साल ना होते एक साल इमाम जाफर एक साल इमाम बाकर और वो दो साल इमाम आजम अभू हनीफा ने इमाम जाफर और पाकिर की शागिर्गी ने गुजा ली ती अगर ये दो साल हम तोनों से नहीं पड़ते एल ये घर वारों में इमाम जाफर से अगर मैं सबक ना लेता इन महासर मार करता तुम मैं हलाग हो जांते हैं एम हमने पूँचा, एमाम ओज़ं में आप क्यूं कर हला हो जाते, आप तो अबू हनीफ हो, फित्व कें माम आप हो, दिवित्त कें माम हो, फिलस्फा कें मा माम को, फिलस्फा कें माम हो, और दिया तो रूह में आजम जवाब देते हैं कि नादानों तुम्हें पता नहीं कि इल्म लेना हो तो आलिमों के पाच जाना हो और इल्म को बचाना है तो आलिमों के दाप सलगना कि इल्म लेना हो तो आलिमों के पाच जाओ और इल्म को बचाना है तो अहले पैक के पास है अल्लापाद हम समको सही सब्सक्राइब आप अपने जल्सों की रिकॉर्डिंग के लिए हम से रापता कायम करें लिम्रा एजेंसी अमीराबाद लखनौ मोबाइल नमबर डबल लाइन 3505-5789 पर अपने इistत हैं ।צ्वर्डिंग करें लाद से बिम्रेश नमीराब लिए हमसे मना बाइन 95